Hello everyone, welcome back to our channel. तो आज की वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे class 12th math chapter 5 exercise 5.2। इससे पहले वाली वीडियो में हम कवर कर चुके हैं Exercise 5.2 से रिलेटेड कुछ टॉपिक्स और साथ ही साथ में हम कवर कर चुके हैं एग्जाम्पल। तो इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे Exercise 5.2 के क्वेश्चंस। जितने भी क्वेश्चंस हैं कोशिश करेंगे कि इसी वीडियो में हमारे ख़त्म हो जाएं, ठीक है। तो क्वेश्चंस स्टार्ट करने से पहले हम इसके फार्मूला समझ लेते हैं कि कितने हमारी क्या-क्या फार्मूला यूज़ होंगे हमारी इस एक्सरसाइज में, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कांस्टेंट टर्म की, डिफ्रेंशिएट करेंगे किसके रिस्पेक्ट में, एक्स के रिस्पेक्ट में हम हर एक चीज़ को डिफ्रेंशिएट करेंगे। मान लो हमारा कोई कांस्टेंट नंबर आएगा, जब हम कांस्टेंट नंबर का डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारा वो निकल के क्या आ जाएगा, जीरो। जैसे कि मान लीजिए हमारा फाइव है, अब इसका फाइव का डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं एक्स के रिस्पेक्ट में तो सिंगल अकेला फाइव आएगा। तो जैसे ही हमने इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। जो भी हमारा कांस्टेंट नंबर वो हंड्रेड हो सकता है, फिफ्टी, चाहे कितना ही बड़ा नंबर हो, जब वो कांस्टेंट होगा तो उसका डिफ्रेंशिएशन हमारा क्या निकल के आएगा, जीरो निकल के आएगा, ठीक है। अब हम नेक्स्ट बात करते हैं दूसरे एग्जाम्पल। दूसरा हमारा फॉर्मूला आएगा, यदि हम किसी को x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे तो वो हमारा क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, क्योंकि x से x कैंसिल हो जाएगा तो हमारा कितना बचेगा, वन बचेगा। तो ये हो जाता है हमारा फॉर्मूला नंबर टू, ये हो जाएगा हमारा फॉर्मूला नंबर वन। अब इससे देखो एग्जाम क्वेश्चन आ जाएगा टू एक्स, इसका डिफ्रेंशिएट करना है तो विद रिस्पेक्ट टू एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है। तो देखो बच्चों, ये जो हमारा टू है, ये जो टू है वो कैसा हो जाएगा, हम उसको कॉमन ले लेते हैं। जो देखो ये कांस्टेंट टर्म होगा ना, उसको हमें कॉमन लेना है और आप क्या देंगे, डिफ्रेंशिएट एक्स का डिफ्रेंशिएट करेंगे। तो यहाँ पे हमारा एक्स का, एक्स का डिफ्रेंशिएट क्या होता है, वन, तो हमारा क्या हो जाएगा, टू इंटू में वन। अब देखो तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, टू हो जाएगा। देखो आपको एक कंफ्यूजन हो रही है, जो हमारा जो टू था, ये टू का डिफ्रेंशिएट करते तो हमारा जीरो आता। देखो ऐसा नहीं है, टू का जब हमारा जीरो कांस्टेंट टर्म, जब हमारा फिक्स कांस्टेंट टर्म हो तब जाके हम उसे जीरो लिखेंगे। यदि हमारा कोई सा भी वेरिएबल आ रहा हो, कोई सा टू एक्स आ रहा हो, टू वाई आ रहा हो, टू जेड आ रहा हो, यदि हमारा कोई सा वेरिएबल साथ में है तो फिर हम उसके इक्वल में क्या लगाएंगे, फिर हम उसकी जगह जीरो नहीं लेंगे, उसको कॉमन ले लेंगे। जैसे कि यहाँ पे टू एक्स आ गया था तो यहाँ से टू को कॉमन ले लेंगे और एक्स का डिफ्रेंशिएट कर देंगे, ठीक है। इतना समझ में आया। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट फॉर्मूला की। यदि मान लीजिए हमारे पास x d y d x, x की पावर एन, अब की पावर एक्स अकेला था, अब की बार उस पर पावर आ जाए, कितनी भी पावर आ जाए, तो उसका डिफ्रेंशिएशन हमारा क्या आ जाएगा, एन एक्स की पावर एन माइनस वन। ये उसका डिफ्रेंशिएट हम इस तरीके से करेंगे। एग्जाम्पल ले लेते हैं, मान लीजिए हमारा एक्स क्यूब है, ठीक है। अब हमारे लिए इसका डिफ्रेंशिएट करना है विथ रिस्पेक्ट टू एक्स में डिफ्रेंशिएट करना है, ठीक है। अब देखो इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हम इसमें फॉर्मूला पुट कर देंगे। देखो एन, एन हमारा क्या यहाँ पे थ्री है, एन तो एन एक्स, एक्स तो हमारा ये है तो यहाँ पे लिख देंगे एक्स लिख देंगे। अब यहाँ पे लगेंगे एन, एन यहाँ पे क्या थ्री माइनस वन, तो हमारा क्या आएगा थ्री एक्स स्क्वायर। इस तरीके से हम उसे डिफ्रेंशिएट कर देंगे। अब मान लेते हैं हमारा टू एक्स स्क्वायर हो जाता, इसको डिफ्रेंशिएट करते तो सेम यही प्रोसेस करते, n, n x, n की power n minus one, n two है तो हमारा यहाँ पे क्या आ जाएगा टू एक्स, ठीक है, डिफ्रेंशिएट करने। तो नेक्स्ट फॉर्मूला हमारा ये आ जाता है। अब मान लेते हैं आपसे यहीं पे एक रिलेटेड एक क्वेश्चन और पूछ लिया जाता, ए एक्स प्लस बी। अब देखो हमने कुछ फॉर्मूलाज पढ़े थे, आप क्या करेंगे, ये दोनों टर्म हमारी प्लस में है तो इसका डिफ्रेंशिएट हम अलग करते हैं और इसका डिफ्रेंशिएट अलग करेंगे। जो ए बी है ये हमारे कैसे हैं, कांस्टेंट नंबर है, ठीक है, तो डिफ्रेंशिएट करते हैं, ठीक है। तो इसको अलग हमने अलग लिख लिया, plus d y by d x. हमेशा अभी तो हम सिर्फ एक्स के रिस्पेक्ट में बोला जाएगा, जब तक आपसे बोला जाएगा किसके रिस्पेक्ट में आपको डिफ्रेंशिएट करना है तो आप उसी के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करोगे। हमारे क्वेश्चन में सिर्फ और सिर्फ एक्स के रिस्पेक्ट में बात की जाएगी तो हम एक्स के रिस्पेक्ट में ही बात करेंगे, और जो हमारा बी था ना, बी को हम एज इट इज लिख देंगे, ठीक है। अब देखो हमने ये अलग अलग कर लिया, अब क्या करेंगे, इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं। जैसे ही हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये क्या है, ए एक्स, तो इसमें जो ए है वो कांस्टेंट है तो ये बाहर आ जाएगा। जैसे कि हमने यहाँ पे ले लिया था बाहर, जो कांस्टेंट टर्म है उसको बाहर ले लेंगे। अब ये एक्स, अब एक्स का डिफ्रेंशिएट करेंगे तो एक्स का डिफ्रेंशिएट करते हैं तो हमारा कितना आता है, वन आता है, ठीक है। और जो हमारा बी, अब यहाँ पे कांस्टेंट टर्म हमारा अकेला फंस गया है, इसलिए मैंने इन दोनों को मिला के क्वेश्चन लिया था। अब एक्स अकेला, बी को है कांस्टेंट टर्म, तो कांस्टेंट टर्म का डिफ्रेंशिएट हमारा क्या हो जाएगा, जीरो, और इसका आंसर नमाल ख्याल निकाल किया जाएगा, ये आ जाएगा, ठीक है। तो ये कुछ बेसिक्स देते। तो अब मैं नेक्स्ट फॉर्मूला की बात करते हैं, पहले मैं इसे थोड़ा सा रफ कर देता हूँ, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आपका फॉर्मूला नंबर लिखेंगे फोर। जब हम डिफ्रेंशिएट करेंगे साइन एक्स का, साइन एक्स, तो हमारे लिए वो मिल के आएगा, जब हम साइन एक्स का डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, कॉस एक्स। अब ये हमेशा आपको यहाँ पे एक्स भी नहीं होगा, एक बात और क्लियर कर लो, यहाँ पे साइन की वैल्यू हमारे पास इस तरीके से जाए ए एक्स प्लस बी, तो ये पूरी एक वैल्यू होगी, ये हमारे एक तरीके से ये पूरा थीटा ही होगा। हमेशा आपको एक्स की जगह कुछ भी और, और भी नंबर आ सकते हैं, पता चले साइन एक्स की जगह हमारे लिए अब एक्स की जगह अगेन साइन एक्स आ जाएगा, तो ये जो यहाँ पे पूरा वर्क कर रहा होगा वो किसका काम करेगा, एक्स का वर्क करेगा, ठीक है, एक्स होगा, मतलब वो हमारा कोई ना कोई सा थीटा होगा। अब फॉर्मूला नंबर फाइव, अब हम कॉस एक्स का डिफ्रेंशिएट, किसका, कॉस एक्स, कॉस एक्स का डिफ्रेंशिएट करेंगे तो माइनस साइन एक्स आ जाएगा, ठीक है। अब formula number six, again differentiation अब किसका करेंगे, कॉस के बाद आ जाएगा हमारा सेक, सेक, सेक का डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इसका हमारा आएगा सेक एक्स टेन एक्स, ठीक है। नेक्स्ट फॉर्मूला लिख लेते हैं यहाँ पे डिफ्रेंशिएशन, अब यहाँ पे लिख देते हैं टेन का, जब हम टेन का डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारा जाएगा sec x square. Next formula number eight की बात करें, अब हम यहाँ पे लिखते हैं d y by d x, अब हम किसका, कॉट का, कॉट एक्स, कॉट एक्स का डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारे लिए आ जाएगा माइनस का कॉसेक स्क्वायर एक्स, ठीक है। हमने कितने हो गए, एक फॉर्मूला और ले गया है, ठीक है। अब हमारा नाइन फॉर्मूला यहाँ पे लिख देते हैं नाइन, तो हमारा नेक्स्ट फॉर्मूला किसका हो रह गया है, कॉसेक का, कॉसेक।
cosec x. जब हम कॉसेक का डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारे लिए मिलेगा कॉट एक्स इंटू में कॉसेक एक्स, लेकिन माइनस का मिलेगा। यहाँ पे जो साइन आएगा वो कैसा होगा, माइनस का साइन होगा। अब देखो माइनस कहाँ कहाँ पे आ रहा है, एक तो कॉस में आ रहा है, एक कॉट में आ रहा है और एक कॉसेक में आ रहा है। मतलब जो हमारे सीसी वाले टर्म होंगे ना उसमें कैसा होगा, माइनस का साइन होगा। ठीक है, अब हम स्टार्ट करते हैं अपने एक्सरसाइज के क्वेश्चन। ये एक्सरसाइज में क्या बोला जा रहा है, तो सबसे पहले आप ये फॉर्मूला को नोट करो, मैं इसे रफ करता हूँ। तो देखो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की। देखो क्वेश्चन नंबर क्या बोला, differentiate the function with respect to x in exercise one to eight. अब जो हमारे वन टू एट क्वेश्चन आएंगे ना इस एक्सरसाइज में, हमारे लिए उसमें एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना है। तो हम डिफ्रेंशिएशन दो तरीके से कर सकते हैं। पहला तो हो जाएगा जो आपकी एनसीईआरटी बुक में है उस तरीके से, और दूसरा होगा चेन रूल की मदद से। तो सबसे पहले आपकी में जो एनसीईआरटी बुक में है उसकी तरीके से हम सॉल्व करेंगे। तो हमारा ये क्या है, sine x square plus five. ठीक है, तो सबसे पहले हम इसको क्या कर लेंगे, वाई के इक्वल में लेट कर लेंगे। ये एक तरीके से हमारा ये क्या हो जाएगा, फंक्शन। देखो हमारे लिए अब की बार continuity नहीं बतानी, continuity चेक नहीं करना, अब की बार हमें फंक्शन को डिफ्रेंशिएट करना है। तो देखो ये जो हमारा फंक्शन हैगा, हम पहले एनसीईआरटी के तरीके से करेंगे, एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक में किस तरीके से बताया, साथ ही साथ में चेन रूल भी बताया, उसको हम सेकंड तरीका से देखेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम पहले तरीके से बात करेंगे। अब देखो साइन एक्स स्क्वायर है, तो ये कैसा फंक्शन है हमारा, एक तरीके से कंपोजिट फंक्शन है। कंपोजिट फंक्शन क्या होते हैं, दो फंक्शन से मिलकर जो हमारा फंक्शन बना होता है उसे हम क्या बोलते हैं, कंपोजिट फंक्शन बोलते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम कंपोजिट फंक्शन को अलग अलग अपने फंक्शन को निकालेंगे, फिर उन उन फंक्शन को हम किसके फंक्शन की वैल्यू के इक्वल निकालेंगे, फिर उनका डिफ्रेंशिएट करते हैं। ठीक है, देखो किस तरीके से करना है। सबसे पहले तो हम मान लेते हैं you of x, ये हमारा यू हो जाएगा, तो इसको यू मान लेंगे। अब ये ज़्यादा बड़ी वैल्यू है तो इसको यू, इसको क्या मान के चलेंगे, साथ में टी मान के चलेंगे, तो हमारा हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस फाइव हो जाएगा। ठीक है, अब v किसको मान लेंगे, v, अब इसको x नहीं मान लेंगे। देखो हमने यहाँ पे क्या मान लिया, साइन टी हो जाएगा। अब यहाँ पे हमने t हो जाएगा तो साइन टी, अब हम ये किसके रिस्पेक्ट में करेंगे, यहाँ पे t के रिस्पेक्ट में हो जाएगा, तो t, तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, साइन टी लिख देंगे। ठीक है, अब निकालते हैं हम, इसके बाद क्या करेंगे, v, v of u of x, v of u of x निकालेंगे। अब इस v u of x को हम किसके इक्वल में दिखा देंगे, फंक्शन की वैल्यू के में इक्वल दिखाएंगे, फिर हम डिफ्रेंशिएट करेंगे। ठीक है, तो हमारा ये v तो ऐसे पहले u of x, u of x हमारा कितना है, u of x ये क्या है हमारा, तो यहाँ पे लिखेंगे five x plus x square plus five equal to, अब v की वैल्यू पुट करेंगे, v, v की जगह क्या है, साइन टी, टी, टी क्या हमारा थीटा, तो टी की वैल्यू कितनी हो जाएगी हमारी, X square plus five. तो यही हमारी किसकी आ रही, फंक्शन की वैल्यू। एफ ऑफ एक्स लिख सकते हो या बाय लिख दो, एफ ऑफ एक्स लिख लो या फिर आप बाय लिख लो, बात बराबर है। तो हमने इसको फंक्शन की वैल्यू के इक्वल दिखा दिया। अब हम इसका डिफरेंशिएट करते हैं, ठीक है। अब इसके रिस्पेक्ट में इसका डिफरेंशिएट करेंगे और फिर इसके रिस्पेक्ट में इसका डिफरेंशिएट। पहले यू का डिफरेंशिएट करते हैं किसके रिस्पेक्ट में, इसके रिस्पेक्ट में, यू ऑफ एक्स के रिस्पेक्ट में। तो हमारा क्या जाएगा, यू ऑफ एक्स को हमने क्या माना, टी, तो डी टी, और इसका यू ऑफ वी डिफरेंशिएट इसका करेंगे तो क्या दिए, साइन टी, साइन टी। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, साइन टी का डिफरेंशिएट किया करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, कॉस टी, एक इस तरीके से ना लिखेंगे तो ठीक है। अब यहाँ पे यू, यू की जगह हम ये लिख देंगे साइन टी, या तो आप इसको एज इट इज लिखा रहने दो, यहाँ पे लिखेंगे d y sine t upon में डी टी। तो टी देखो नीचे रहता है उसी के रिस्पेक्ट, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा कॉस टी। जो हमारा फंक्शन नीचे रहता है ना उसी की जगह हम ये डिफ्रेंशिएट करते हैं, उसी वैल्यू को डिफ्रेंशिएट करते हैं। जैसे कि यहाँ पे टी है तो टी की वैल्यू को डिफ्रेंशिएट किया। अब यू के रिस्पेक्ट में हम एक्स को करेंगे तो d u by d x, ठीक है, d u by d x करेंगे। देखो ये वाला मेथड ना भी आए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो हम नेक्स्ट मेथड करेंगे ना उससे हम सारे क्वेश्चन ईजिली कर सकते हैं, ठीक है। फिर भी आपकी एनसीईआरटी में बुक में है, इसलिए हम दोनों तरीके से पहला क्वेश्चन करके बताएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे यहाँ पर डी, अब हमारा sine x square plus five upon में टी, तो हमारा क्या आ गया टू एक्स हो जाएगा। टू एक्स कैसे हो जाएगा, हमने एक्स का देखो ये तो हमारा कांस्टेंट टर्म है एक्स स्क्वायर प्लस फाइव, तो एक बार इसका डिफ्रेंशिएट अलग करते, एक बार इसका डिफ्रेंशिएट अलग। इसका डिफ्रेंशिएट क्या करेंगे, हमने एन में फॉर्मूला में पुट कर दिया टू एक्स एन की पावर माइनस वन, तो हमारा टू एक्स आ गया, तो हमने टू एक्स लिख दिया। अब इसका डिफ्रेंशिएट करते तो क्या आ रहा था जीरो, इसलिए हमने यहाँ पे नहीं लिखा था। अब फंक्शन की वैल्यू निकालते हैं, फंक्शन की, अब इसको मैं यहाँ पे सॉल्व करता हूँ। Function at d y by d x, हमने फंक्शन की वैल्यू क्या मानी है, वाई मानी है, फंक्शन हमने वाई मान के चला। तो अब इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे, तो इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या होता है, इसका डिफ्रेंशिएट क्या होगा, इन दोनों का इंटू, ये इन दोनों का इंटू ही तो है, तो हम इन दोनों का आपस में इंटू कर देंगे, d v by d t into d u by d x. तो d v by d t कितना हमारा, d v by d t cos t into में, और d u by d x कितना है हमारा टू एक्स, तो हमने लिख दिया टू एक्स। अब क्या करेंगे, कॉस की वैल्यू पुट कर देंगे, पहले टू एक्स को लिख लेते हैं। अब कॉस टी, अब यहाँ पे लिख देंगे कॉस टी, टी की वैल्यू हमने क्या मान के चली थी, एक्स स्क्वायर प्लस फाइव, तो हमने यहाँ पे लिख देंगे एक्स स्क्वायर प्लस फाइव, तो यही हो जाएगा हमारा आंसर, ठीक है। ये तो हाँ, ये देखो इस वाले मेथड को हम बार बार यूज़ नहीं कर सकते हैं क्योंकि इसमें हमारे लिए बहुत टाइम लगेगा और ऐसे हमारे बहुत से क्वेश्चन हो गए, इसलिए हम इसे चेन रूल मेथड से करेंगे। तो मैं इसे रफ करता हूँ और दूसरा मेथड चेक करते हैं।
तो देखो अब हम बात करते हैं चेन रूल मेथड से। अब हर एक क्वेश्चन हम इसी मेथड से सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे सॉल्यूशन। सबसे पहले हमें लेट करने ना, लेट जो फंक्शन की वैल्यू है किसके इक्वल में देखें, y इज इक्वल टू में साइन एक्स, ठीक है। सबसे पहले ये करेंगे, अब उसके बाद हम डिफ्रेंशिएट करेंगे। अब डिफ्रेंशिएट एक साइड तो कर नहीं सकते, दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। तो हम लिखेंगे differentiate both side with respect to x. X के रिस्पेक्ट में हम दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे y का, तो dy by D x, क्योंकि y का डिफ्रेंशिएट is y रहेगा और x के रिस्पेक्ट में कर रहा है, इसलिए हमने y को एज इट इज। अब इस साइड भी डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा dy by D x, तो यहाँ पे हो जाएगा sine x square plus five. अब इसका डिफ्रेंशिएट करते हैं, देखो किस तरीके से साइन एक्स, अब देखो ये साइन एक्स का डिफ्रेंशिएट करेंगे तो साइन एक्स का डिफ्रेंशिएट हमारा क्या जाएगा, कॉस, कॉस एक्स। अब इसी को देखो कुछ कुछ माने क्या चलते हैं, इसको क्या लेट कर लेंगे, टी लेट कर लेंगे, तो हम यहाँ पे टी लिख देंगे। फिर बाद में क्या करना पड़ेगा, उस टी की वैल्यू पुट करना पड़ेगी। टी की वैल्यू पुट क्या करना पड़ेगी, ये सेम वैल्यू को हम टी की वैल्यू पुट करना पड़ेगी। तो हम डायरेक्ट यहाँ पे इसको टी ना मान के ये हमारा थीटा है तो पूरे थीटा को एज इट इज लिख देंगे। अब उसके बाद क्या था, चेन रूल क्या करता है, एक एक करके हमको हर एक चीज़ डिफ्रेंशिएट करना पड़ती है। तो उसके बाद हमारी ये जो थीटा है, ये जो पूरा क्या है, एक एंगल है, तो अब इस एंगल को भी तो डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे लिखेंगे d y by d x, तो यहाँ पे क्या जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस फाइव, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, ये दोनों को डिफ्रेंशिएट कर रहा है। अब इसको भी डिफ्रेंशिएट करेंगे, एक बार इसके साथ एक बार इसके प्लस में है, तो इसको भी डिफ्रेंशिएट, इसको भी डिफ्रेंशिएट। तो हमारा आगे क्वेश्चन में क्या जाएगा, cos x square plus five, और साथ में इसका देखो इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आ जाएगा टू एक्स, ये कॉन्स्टेंट टर्म है तो क्या हो जाएगा जीरो। तो हमारा ओवरऑल आंसर क्या निकलेगा, टू एक्स डॉट यहाँ पे into cos x plus five. तो देखो ये सेम आंसर आ रहा है। तो ये मेथड इजी है जो हमने पहले बताया था उससे। तो हर एक क्वेश्चन अब इसी मेथड से सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले आप इसको नोट करो। देखो अब हम यहाँ पर नोट करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो देखो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर टू। अब इस क्वेश्चन नंबर टू को भी सबसे पहले यही करेंगे, y इज इक्वल टू में क्या मानेंगे, लेट करेंगे। यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे लेट, क्या लिखेंगे, y इज इक्वल टू में cos sin x, ठीक है। सबसे पहले आपको y लेट करना है। अब डिफ्रेंशिएट दोनों साइड करेंगे, डिफ्रेंशिएट बोथ साइड, मैं शॉर्ट में लिख देता हूँ both side with respect to x. हम x के रिस्पेक्ट में दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है। तो सबसे हम यहाँ लिखते हैं d y by d x, ठीक है। अब देखो सबसे पहले हम इसको कॉस को डिफ्रेंशिएट करेंगे, कॉस का क्या होगा माइनस साइन एक्स, तो पहले तो यहाँ पर डिफ्रेंशिएट लिख दें d y by d x, तो हम लिखेंगे कॉस, यहाँ पर जाएगा साइन एक्स। सबसे पहले दोनों साइड डिफ्रेंशिएट किया, अब डिफ्रेंशिएट करेंगे सबसे पहले तो आपको लिखना है, ठीक है। अब देखो कॉस को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो कॉस का क्या होगा, माइनस साइन। अब एक्स है ये पूरा तो हम इसको एज इट इज लिख देंगे, ठीक है। ये एक्स था इंटू में था, इसलिए हम ये क्या इसका थीटा था तो उसका वो थीटा तो एक्स को देखो साइन अकेला थोड़ी लिख सकते हैं, साइन अकेला नहीं लिख सकते ना, तो इसकी जो एक्स की वैल्यू उसको भी तो लिखना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या है, साइन एक्स, तो हम साइन एक्स को एज इट इज लिख देते हैं। अब इस वाले एंगल को भी जो अंदर है अब उसको भी डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा। देखो आप धीरे धीरे क्वेश्चन करते चलोगे तो आपको आते जाएंगे, ठीक है। तो हम यहाँ इसको भी डिफ्रेंशिएट करें, d y by d x, अंदर क्या आएगा हमारा साइन एक्स, तो हम यहाँ लिख देंगे साइन एक्स, ठीक है। अब इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं तो हमारा इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आ जाएगा, साइन ब्रैकेट के अंदर आ जाएगा साइन एक्स, और ये साइन एक्स का डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारे लिए क्या मिल जाएगा, कॉस एक्स। तो हमारे लिए ओवरऑल आंसर किसका निकलेगा, माइनस कॉस एक्स इंटू में साइन साइन एक्स, ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम डिफ्रेंशिएट करते हैं। देखो अब एक दो और क्वेश्चन करेंगे तो आपको और अच्छे से क्लियर होंगे। तो सबसे पहले आप इसको नोट करो, मैं रफ करता हूँ। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के। क्वेश्चन नंबर थ्री में हमारे लिए सेम करना है। सबसे पहले हम लेट कर लेंगे y इज इक्वल टू में साइन ए एक्स प्लस में b। अब क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएट करेंगे, differentiate both side with respect to x। अब x के रिस्पेक्ट में हम दोनों साइड डिफ्रेंशिएट करेंगे तो यहाँ पे क्या d y by d x, ठीक है, इतना समझ में आया। अब क्या करेंगे, हम इसको भी डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इसको भी सबसे पहले देखो x के रिस्पेक्ट में आपको जिसके रिस्पेक्ट में बोला जाए उसी के रिस्पेक्ट में आपको चेंज वैल्यू करना है और फिर उसी की वैल्यूज हमारी चेंज होंगी, ठीक है। Sine a x plus b, आप जैसे जैसे आगे सम, आगे क्वेश्चन करते जाओगे तो आपको समझ में आ जाएगा विथ रिस्पेक्ट टू एक्स का मतलब क्या होता है, ठीक है। अब देखो आगे, अब इसको और सॉल्व करते हैं। तो देखो सबसे पहले तो हम साइन को डिफ्रेंशिएट करेंगे, साइन का क्या हो जाएगा कॉस। अब x हमारा क्या दिया है, ए एक्स प्लस बी, ठीक है। अब इस वाली वैल्यू का भी तो हम डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारा d y by d x और यहाँ पे लिखेंगे एक्स प्लस बी। तो अब हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आ जाएगा कॉस ए एक्स प्लस में बी, और इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारा देखो ए, ए हमारा कैसा है कांस्टेंट टर्म, तो ये तो बाहर आ जाता, एक्स का डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या आएगा वन आएगा। देखो मैं यहाँ पे करके बताता हूँ, जैसे कि हमने डिफ्रेंशिएट किया, इसका डिफ्रेंशिएट करना है तो ये तो हमारा कांस्टेंट टर्म है तो हमने इसको बाहर ले लिया। अब डी वाई देखो एक्स का टर्म डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारा क्या आता है, हमने आपको फॉर्मूला बताया था d y by d x, d x upon में डी एक्स होगा तो कितना होगा वन, तो हमारा यहाँ पे क्या जाएगा ए। अब साथ में हम किसका करते हैं प्लस, ये ब्रैकेट है प्लस बी, बी अब सिंगल कांस्टेंट टर्म है, जो सिंगल कांस्टेंट टर्म होगा उसका डिफरेंशिएशन क्या आता है हमारा जीरो आता है, हमने अभी बताया था, तो इसको लिखने की जरूरत नहीं है। तो हमारा ओवरऑल आंसर क्या जाएगा ए cos a x plus में बी, यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो यही था हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। तो पहले आप ये नोट करो, थोड़ा हमारा क्वेश्चन नंबर फोर लंबा है तो मैं इसे रफ करता हूँ। तो देखो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर में भी देखो सबसे पहले हम लेट कर लेंगे y इज इक्वल टू में क्या मान लेंगे, सेक एक्स, ब्रैकेट के अंदर हो जाएगा टेन, ये हमारा इस तरीके से हो जाएगा। देखो ये हमारा साइन, फिर ये पूरा थीटा, फिर इस साइन का अलग एंगल है, इसका एंगल ये पूरा है, फिर इसका एंगल हमारे लिए अलग से इसके अंदर दिया है। ठीक है, तो डिफ्रेंशिएट करेंगे, differentiate both side, both side with respect, with respect to x के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करेंगे बोथ साइड। तो सबसे पहले हम इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो क्या है d y by d x is equal to, अब देखो अब हम इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे सेक, ठीक है, पहले तो पूरे लिखेंगे डिफ्रेंशिएट किसके रिस्पेक्ट में कर रहे हैं, एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे लिखेंगे सेक टेन, यहाँ पे रूट एक्स, इस तरीके से लिख लो, एक तरीके से हमारे यहाँ पे थीटा है। ठीक है, अब देखो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो सबसे पहले हम सेक का करते हैं। तो सेक का डिफ्रेंशिएट हम करते हैं तो हमारा फॉर्मूला क्या होता है, सेक एक्स। तो इसका डिफ्रेंशिएशन हमारा क्या निकाला आया था, सेक एक्स इंटू में टेन एक्स, ये इसका निकल के आएगा डिफ्रेंशिएट। तो सबसे पहले हम इसके कर रहे हैं, क्या निकल गया, सेक एक्स। अब एक्स की वैल्यू ये हमारी पूरी है तो हम इसको पूरी लिख देंगे टेन रूट एक्स। देखो टेन रूट, ये एक्स, ये थीटा है हमारा, अब साथ में क्या आता है टेन एक्स इंटू में टेन एक्स, एक्स की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे कितनी है पूरी, टेन रूट एक्स, तो ये टेन रूट एक्स। अब डिफ्रेंशिएट करेंगे ये अंदर वाली टर्म का, यहाँ पे लिखेंगे d y by d x. अब ये तो ये कॉस का सेक का डिफ्रेंशिएट किया, अब सेक के अंदर की वैल्यू का डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा, तो अंदर की वैल्यू हमारे पास क्या आ रही, टेन रूट एक्स। ठीक है, अब सबसे पहले इसको तो हम एज इट इज सेम उतार लेंगे, तो जाएगा सेक ब्रैकेट के अंदर टेन एक्स। अब देखो इसका डिफ्रेंशिएट करते हैं तो हमारा टेन एक्स डिफ्रेंशिएशन का फॉर्मूला क्या होता है, टेन एक्स का टेन एक्स हमारे लिए क्या होता है sec square x. Tan x का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है सेक स्क्वायर एक्स, तो टेन एक्स की जगह हम यहाँ पे क्या लिखेंगे सेक स्क्वायर एक्स। अब एक्स की जगह हम क्या लिखेंगे सेक स्क्वायर एक्स, एक्स की जगह हमारा क्या हुआ रूट एक्स। अब रूट एक्स का भी डिफ्रेंशिएशन करना पड़ेगा हमारे लिए अगेन, तो हम अब क्या करते हैं यहाँ पे रूट एक्स का डिफ्रेंशिएशन करते हैं, तो ये हो गया हमारा रूट एक्स, इसका भी डिफ्रेंशिएशन करेंगे। ठीक है, क्यों करना पड़ेगा, ये क्या है थीटा, अब ये अंदर वाले इस थीटा का भी तो डिफ्रेंशिएशन, अभी तो हमने इसका डिफ्रेंशिएशन कर दिया, अब इस वाले का डिफरेंस। अब देखो रूट एक्स, रूट एक्स को हम किस तरीके से लिख सकते हैं, वन बाई एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं, तो हम इसको लिख देंगे one by x square, half, half x square लिख देंगे, वन अपॉन में हाफ, एक्स की पावर हो जाएगी वन अपॉन में हाफ। तो सबसे पहले हम इसको तो एज इट इज लिख देंगे।
root x. अब देखो इसका डिफ्रेंशिएशन करते हैं, देखो इसका डिफ्रेंशिएट हम किस तरीके से कर सकते हैं। तो देखो ये क्या है, ए एन का पावर का फॉर्मूला क्या पढ़ा था, एन, एन की पावर माइनस वन, ये फॉर्मूला चला। अब इसी फॉर्मूला में हम वैल्यू को पुट कर देंगे, ठीक है। तो हाफ एन की वैल्यू एक्स, तो ये हमारा माइनस वन, तो माइनस वन, अब इसको सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर कितना निकल के आ जाएगा, माइनस हाफ आ जाएगी। ये माइनस का डिफ्रेंशिएशन करा, जैसे ही हमने यहाँ पर डिफ्रेंशिएट किया तो हमारे वैल्यू कितनी लगाई, वन अपॉन में टू एक्स की पावर माइनस। अब ये एक्स की पावर नेगेटिव आ रही है, कैसी आ रही, नेगेटिव, नेगेटिव आ रही तो हम इसको नीचे ले जाएंगे, तो मैं यहाँ पे एक स्टेप और बन जाएगी। और ये जो पूरा हाफ है इसको हमने कहाँ लिख देंगे, आगे लिख दिया, तो ठीक है, ब्रैकेट के अंदर आएगा टेन एक्स इंटू में टेन टेन एक्स, ठीक है, और यहाँ पे जाएगा हमारा सेक स्क्वायर एक्स, ठीक है। अब ये देखो ये वाली वैल्यू को सॉल्व करा, ये वाली देखो इतनी, तो ये जो नीचे थी तो ये हमारी कैसी आ जाएगी डिवाइड में, ये one by two, one by two भी हमारा कैसा है डिवाइड में, तो ये हमारा टू। अब यहाँ पे क्या रही हाफ, अब इस हाफ को किस में लिख सकते हैं हम, रूट में, तो हमने क्या लिख दिया रूट एक्स, और साथ में ये टू है तो इसी के साथ लिख देते हैं, तो यही हो जाएगा हमारा फाइनल डिफ्रेंशिएशन, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की, तो आप इसे नोट करो, मैं रफ करता हूँ। तो देखो अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। तो हमारा सबसे पहले हम यहाँ पे लिख देते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव। क्वेश्चन नंबर हमारा फाइव में क्या दिया जाएगा, हमारा यहाँ पे क्या होगा, डी होगा, ठीक है। अब देखो ये जो हमारा फिफ्थ क्वेश्चन हैगा थोड़ा सा डिफरेंट है। आपने क्वोशेंट पढ़ा था, क्वोशेंट रूल पढ़ा था, डिफ्रेंशिएट करते हैं क्वोशेंट रूल का डिफ्रेंशिएट क्या पढ़ा था, ये एक को मान लेते हैं हम u और ये दूसरी नंबर को मान लिए, इस तरीके से हमारे इसी फॉर्म में दिए, ये क्वोशेंट रूल यहीं पे वर्क करेगा। तो हम इसको कैसे करते हैं, जो पहला जो हमारा डिनोमिनेटर रहता है उसको एज इट इज लिखते हैं, d y by d x पहली टर्म का कर देंगे और माइनस अब की बार उल्टा कर देंगे। अब क्या कर देंगे, जो हमारी पहला टर्म है उसको और जो जो डिनोमिनेटर है उसका डिफ्रेंशिएट, और पूरे में क्या कर देते हैं हम, डिनोमिनेटर का स्क्वायर। तो ये होता है हमारा क्वोशेंट रूल, ठीक है, ये हमारा क्वोशेंट रूल होता है। इस फॉर्मूला को आप याद कर लेना, ठीक है। तो मैं इसे रफ कर देता हूँ। तो अब हम इसी फॉर्मूले का यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हम लिखेंगे सॉल्यूशन। सबसे पहले तो आपको यहीं पे सेम लिखना है, इसको फंक्शन को बाय के इक्वल में दिखाना है, differentiate with respect to x लिखना है, differentiate both side with respect to x, ठीक है, ये सब आप लिख लोगे। अब हम सीधा डिफ्रेंशिएट करते हैं।
तो यहाँ पे लिखेंगे d y by d x. तो सबसे पहले हम तो पहली टर्म को तो एज इट इज, हमने क्या बोला था, डिनोमिनेटर को सबसे पहले एज इट इज लिखना है, तो हमने डिनोमिनेटर को सबसे पहले एज इट इज लिखा। अब डिफ्रेंशिएट कर देंगे सेकंड वाली टर्म को, हम सेकंड वाली टर्म को डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, साइन ए एक्स प्लस में बी, ठीक है। अब क्या करते हैं, माइनस साइन, अब की बार उल्टा कर देंगे, जो हमारी डिनोमिनेटर की टर्म उसका डिफ्रेंशिएट करेंगे इसको एज इट इज, तो इसको एज इट इज लिख दिया है ए एक्स प्लस बी। और डिफ्रेंशिएट कर देंगे डिनोमिनेटर वाली साइड को, डिनोमिनेटर वाली साइड क्या थी, cos c x plus d, c x plus में डी, ठीक है। इसको हमने डिफ्रेंशिएट यहाँ पे लिखेंगे कॉस एक्स प्लस डी, ठीक है, इसका डिफ्रेंशिएट कर देंगे। और नीचे हमारा क्या आएगा, नीचे हम क्या कर देंगे, इसका स्क्वायर कर देंगे, तो हम क्या लिखेंगे कॉस स्क्वायर, ठीक है। आपको फॉर्मूला बता दिए। अब हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, डी वाई बाई इधर लिखना था हमको d y by d x, ठीक है। अब यहाँ पे लिख देंगे हम, आगे लिखेंगे d y by d x, ठीक है। तो इस टर्म को तो हम एज इट इज लिख देंगे कॉस, ठीक है। अब इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं, साइन का डिफ्रेंशिएशन क्या होता है हमारा, कॉस, कॉस हो जाएगा ए एक्स प्लस बी। देखो इसका डिफ्रेंशिएट कराए, देखो मैं इसका यहाँ पे डिफ्रेंशिएशन आपको करके बताता हूँ, ठीक है। मैं इसका डिफ्रेंशिएट हमने यहाँ पे कर दिया, ठीक है, पूरे डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं, फिर मैं यहाँ पे सीधी वैल्यू लिख दूँ। तो साइन एक्स का डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारा क्या जाएगा, कॉस ए एक्स की वैल्यू। अब कॉस थीटा है तो थीटा तो हमारा एज इट इज, ये थीटा है तो थीटा को हम एज इट इज। अब उसके बाद ए एक्स का डिफ्रेंशिएट करेंगे d y by d x, तो ए एक्स प्लस में बी, इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो हमारा क्या जाएगा कॉस, कॉस यहाँ पे लिखेंगे ए एक्स प्लस में बी। अब इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये कैसा हमारा कांस्टेंट टर्म तो बाहर आ जाएगा, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा ए, और जो हमारा एक्स, अब क्या बचा d y by d x upon d y by d, ये बाहर ले लिया एक्स, अब ये सेम बचा। एक मिनट देखो मैं इसका डिफ्रेंशिएट कर, अब हमने इसको बाहर ले लिया ए को कांस्टेंट टर्म को, ठीक है, ये कांस्टेंट तो यहाँ पे ए ले लिया। अब इसमें b, b d y by d x, अब ये बी हमारा कैसा है कांस्टेंट टर्म अकेला, तो इसका डिफरेंशिएशन जीरो और इसका डिफरेंस एक्स है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा वन, एक्स का डिफरेंशिएशन वन इंटू में ए, तो हमारा पूरा क्या जाएगा ए कॉस ए एक्स प्लस में बी, ये हो जाएगा हमारा। तो मैं यहाँ पे सीधे लिख देता हूँ ए एक्स प्लस में बी, ठीक है, मैं सीधे डायरेक्ट लिख दूंगा, यहाँ पे लिख दिया dot a cos a x plus में बी, ठीक है। अब नेक्स्ट वाली वैल्यू इसको तो हम एज इट इज लिख देंगे साइन ए एक्स प्लस में बी, ठीक है। अब डिफ्रेंशिएट करना है इसका डिफ्रेंशिएट, तो मैं यहाँ पे इसका डिफ्रेंशिएट करते हैं cos c x plus d का। अब देखो इस वाली वैल्यू का हम यहाँ पे डिफ्रेंशिएट करेंगे तो कॉस का क्या होता है माइनस साइन एक्स, एक्स ये पूरा है तो हम इसको एज इट इज लिख देंगे। अब डिफ्रेंशिएट इस वाली वैल्यू करेंगे d y by d x, तो यहाँ पे आ जाएगा ए एक्स प्लस डी। तो जैसे ही हमने माइनस साइन इसको तो एज इट इज, अब इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे तो ये कैसा कांस्टेंट टर्म और यहाँ पे क्या है एक्स, तो यहाँ पे सिर्फ क्या बचता है हमारा, सिर्फ और सिर्फ कांस्टेंट टर्म बचेगा। कांस्टेंट टर्म हमारा क्या है सी, तो हम इसको क्या लिख देंगे माइनस, इस तरीके से हमारा ये आंसर निकल के जाएगा इसका डिफ्रेंशिएट, ठीक है। ये हमारा इसका डिफ्रेंशिएट, तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ सी माइनस का होगा, लेकिन minus c sine c x plus में डी, ये हमारा निकल के आ गया और ये हमारा दूसरा ब्रैकेट। अब ये देखो ये भी माइनस ये भी माइनस और ये आपस में कैसे हैं दोनों इनटू में, तो माइनस माइनस साइन क्या बता देंगे हमारा यहाँ पे हो जाएगा पॉजिटिव साइन। इस साइन का याद रखना पॉजिटिव यहाँ पे कैसे बना, ये भी माइनस की वैल्यू थी तो यहाँ पे हमारा कैसा हो जाएगा प्लस का साइन हो जाएगा, ठीक है। माइनस माइनस दोनों आपस में वैल्यू प्लस हो जाएंगी। अब देखो नीचे, सॉरी ये इनटू में था, ये वैल्यू आपस में इनटू में थी इसलिए माइनस माइनस साइन हमारा पॉजिटिव हो गया था, ठीक है। और इसको अब हम ऐसे इट इज लिख दें cos x square c x plus में डी, ठीक है। अब ये, अब आप नेक्स्ट स्टेप से लिखना, मैं इसी स्टेप में कन्वर्ट करूंगा, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप में पहले तो आप क्या लिखना पूरा, आप क्या करेंगे ये जो आपको प्लस साइन दिखा रहा है एक बार इसकी साइड ले लेंगे, एक बार ये पूरा दिखाई दे रहा है, एक बार कॉस स्क्वायर एक्स को इस साइड लिख देंगे, तो ठीक है मैं यही करूँगा। मैंने यहाँ से रफ किया तो यहाँ पर जाएगा cos square c x plus d, एक बार यहाँ पे भी लिख दूंगा cos x square c x plus d. ये मैंने कैसे लिख दिया क्योंकि यहाँ पे ये क्या था डिवाइडेड में था, ये प्लस का साइन था तो इधर वैल्यू हमारी अलग हो जाएगी और इस साइड वैल्यू हमारी अलग हो जाएगी। अब देखो यहाँ पे ये दोनों सेम है लेकिन यहाँ पे स्क्वायर, तो ये पूरा कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से हमारा स्क्वायर हट जाएगा। अब देखो यहाँ पे सबसे पहले हमारा ए कॉस ए एक्स प्लस में बी, अब ये क्या हमारे नीचे क्या आएगा कॉस, कॉस एक्स है तो इस कॉस को मैं ऊपर ले जाऊंगा, इस कॉस को यहाँ पे जैसे ऊपर लाए, कॉस को ऊपर लाएंगे तो किस में बदल जाएगा सेक, सेक, लेकिन ये हमारा थीटा तो एज इट इज रहता है ना, तो लिखेंगे सी एक्स प्लस डी हमारा एज इट इज बना रहेगा, ठीक है। इतना सॉल्व तो हो चुका है। अब हमारी बारी आ जाती है, इसकी बारी आती है, ठीक है। अब जैसे ही मैं देखो इसको सॉल्व करता हूँ तो ये पूरे में मल्टीप्लाई में आपस में, तो मैं सी को पहले लिख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। अब सी को मैंने यहाँ पे पहले लिख दिया। अब ये देखो यहाँ पे देखो, ये देखो इन दोनों टर्म को देखना आप, इन दोनों टर्म को देखना, इसमें साइन एक्स, इसमें कॉस स्क्वायर एक्स। अब इसमें से देखो हम इसमें दो है, कॉस स्क्वायर एक बार मैं यहाँ से यहाँ से हटा लिया, स्क्वायर हटा के तो मतलब यहाँ पर दो का इंटू होगा ना, तभी तो वहाँ पे स्क्वायर बना था। अब मान लो मैंने इनको इस तरीके से अलग अलग कर लिया, ठीक है। अब ये देखो कॉस, ये पूरा एक्स है, ये भी पूरा एक्स, इन दोनों का एक्स थीटा सेम है, एंगल सेम है, तो इसका मतलब क्या होता है साइन एक्स अपॉन में cos x is equal to में हमारा क्या हो जाएगा टेन एक्स। तो पहली वैल्यू को तो मैं एज इट इज लिख दिया c sine a x plus में बी, इसको तो मैंने एज इट इज लिख दिया। अब ये वाली वैल्यू और इसको आपस में क्या बना है टेन एक्स, टेन एक्स, लेकिन एक्स की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे होगी सी एक्स प्लस में डी, ठीक है। इतना समझ में आया, ये कैसे आया, ये कैसा था साइन और ये कैसा था कॉस, साइन एक्स और cos x tan x, x की वैल्यू दोनों सेम थी। अब ये बता, तो इसको हम लिख देंगे, इसको भी ऊपर ले आते हैं, लेकिन ये किस में हो जाएगा सेक सी एक्स प्लस में डी। तो इस तरीके से हम डिफ्रेंशिएट करेंगे। देखो एक बार मैं आपको शॉर्ट में और बता देता हूँ। सबसे पहले हमारे इस तरीके का क्वेश्चन आएगा, तो यहाँ पे हमारे लिए डिवी क्वेश्चन रूल का यूज़ करेंगे। क्वेश्चन रूल, क्वेश्चन रूल को हमने आपको क्या बताया था, क्वेश्चन रूल हमारा क्या होता है वी अपॉन में यू, ये डिफ्रेंशिएट का साइन क्या था है, पहला हमारे क्या डिनोमिनेटर साइड, या फिर आप लिख लो यू अपॉन में वी लिखा था हमने, यू अपॉन में वी लिख लिया। तो जो हमारी पहले डिनोमिनेटर की साइड है उसे एज इट इज, जो हमारा ये पहला वाला रहता है उसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं एक्स के रिस्पेक्ट में। और फिर उसके बाद क्या कहते हैं हम, जो पहला वाला टर्म न्यूमिनेटर रहता है उसको एज इट इज और डिनोमिनेटर को हम क्या करते हैं डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, और वी स्क्वायर यू स्क्वायर, नीचे हमारा क्या आ जाएगा फिर यू स्क्वायर। ये इस तरीके से हमने इसको ये इस फॉर्मूला लगाया, इस फॉर्मूले में हमने वैल्यूज़ को पुट कर दी थी यहाँ तक। तो उसके बाद आगे हमने क्या किया था, ये जो कॉस स्क्वायर था उसके बाद हमने क्या किया, इस कॉस स्क्वायर को एक बार इस साइड ले गए थे, एक बार इस साइड ले गए थे। उससे पहले आपको ये माइनस साइन का याद रखना पड़ेगा। ये जो माइनस है, जब हमने यहाँ पे इसका डिफ्रेंशिएट कराया था तो साइन माइनस का साइन आया था, किसका माइनस का साइन, माइनस साइन आया था। तो हमारा जो माइनस साइन यहाँ पे था और ये जो माइनस था तो उसकी मदद से हमारा यहाँ पॉजिटिव साइन हो गया था, ठीक है, पॉजिटिव साइन हो गया था। उसके बाद देखो ये जो डिफ्रेंशिएट तो आ गया था, उसके बाद एक इससे कैंसिल हो गया था, इसको हमने एज इट इज लिख दिया था, ठीक है। और ये जो बचा था इसको ऊपर ले आए थे तो हमारा सेक स्क्वायर एक्स हो गया था। उसके बाद इसको वैल्यू को हमने एज इट इज, ये देखो यहाँ पे दो बार हमने इसको स्प्लिट कर लिया था, स्क्वायर था तो स्प्लिट किया था, एक बार टेन एक्स बन गया था, एक बार कॉस एक्स। तो इसी के साथ हमारी आज की वीडियो खत्म होती है। तो आगे क्वेश्चन हम नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करेंगे। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching. अब हम मिलेंगे आपको नेक्स्ट वीडियो में।